बिगड़े काम कैसे सुधारें? सब्जी में अगर नमक ज़्यादा पड़ गया है तो उसमें लकड़ी का कोयला धोकर डाल दें, फिर कुछ देर बाद निकाल लें, नमक कम हो जाएगा। सूप में नमक ज़्यादा पड़ जाए तो कच्चा आलू काट कर उसके टुकड़े करके डाल दें और धीमी आंच पर 10 मिनट पकने दें। आलू के टुकड़े नमक सोख लेंगे। सर्व करने से पहले आलू के टुकड़े निकाल लें और सूप में थोड़ा दूध डाल लें। सूप का स्वाद एकदम बढ़िया हो जाएगा। सब्जी में यदि लाल मिर्च अधिक पड़ जाए तो उसमें सॉस, नींबू का रस या इमली का रस डाल दें, इससे तीखापन कम हो जाएगा। चावल में नमक ज़्यादा हो जाए तो मौसमी सब्जियों को काटकर थोड़े से तेल में पकाकर चावल में मिला दें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। सांभर, रसम या सूप आदि में नमक ज़्यादा हो गया हो तो उसमें एक कटोरी उबला चावल मैश करके मिला दें। सूजी का हलवा सूखा सा बन गया हो तो उसे गैस पर गरम करके एक घी से ग्रीस हुई थाली में जमा दें, फिर बर्फ़ी की तरह काट लें। दूध जल गया हो तो उसमें थोड़ा सा खाने का सोडा व चुटकी भर नमक डालकर दूध को दूसरे बर्तन में निकाल लें, जले की बू नहीं आएगी। ब्रेड आदि सूख गए हों तो एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखें, उसके ऊपर छलनी रखकर ब्रेड रख दें। दो मिनट में ब्रेड ताज़ा हो जाएंगे। लौकी या तोरी की सब्जी में नमक तेज हो जाए तो बेसन की बिना नमक की पकौड़ी मिला दें, नमक कम हो जाएगा और स्वादिष्ट हो जाएगी। अगर चावल ज़्यादा पक गए हों तो पहले उन्हें ठंडा कर लें, फिर मिक्सी में पीस लें। इसमें बारीक हरा धनिया, हरी मिर्च, नमक व नींबू का रस मिलाएं। इस मिश्रण की टिक्कियाँ बनाकर डबल रोटी के चूरे में लपेटकर सुनहरा होने तक तल लें। स्वादिष्ट व्यंजन तैयार है। यदि पुलाव में पानी ज़्यादा हो गया हो तो एक साफ मोटा तौलिया पुलाव पर ढककर कुकर कुछ देर के लिए बंद कर दें। तौलिया अधिक पानी सोख लेगा।
गुलाब जामुन सख्त बन गए हों तो खाने के समय प्रेशर कुकर के कंटेनर में रखकर एक प्रेशर आने तक गर्म करें। गुलाब जामुन मुलायम हो जाएंगे। यदि दाल या सब्जी में हल्दी ज़्यादा पड़ गई हो तो एक लोहे की चम्मच खूब लाल होने तक गर्म करें व उसे सब्जी में डुबा दें, फिर धीरे धीरे ठंडा होने दें। हल्दी का रंग कम हो जाएगा। सूखी सब्जी में तेल ज़्यादा होने पर सब्जी किनारे लगाकर तेल में थोड़ा सा बेसन डालकर भून लें, फिर बाकी सब्जी चलाकर मिला लें। सब्जी में सौंधापन तो आएगा ही, साथ ही कुरकुरी भी हो जाएगी। अगर केक सख्त बन गया हो तो उसको हाथों से भुरभुरा कर लें, पतला पतला कस्टर्ड बनाकर ठंडा करें व उसमें डाल दें। बढ़िया स्वीट डिश तैयार है। सब्जी में तेल ज़्यादा पड़ गया हो तो सब्जी कढ़ाई के किनारे लगाकर निकाल लें और दाल छोंकने के काम लें। चावल में पानी ज़्यादा हो गया हो तो चावल पकने के बाद ऊपर ब्रेड के दो स्लाइस रख दें, वे अतिरिक्त पानी सोख लेंगे। संतरे पिलपिले हो गए हों और फांके ना छिल रही हो तो संतरों को बर्फ़ पर या फ्रीजर में रख दें। कुछ समय के बाद सख्त हो जाने पर छीलने पर फांके आसानी से छिल जाएंगी। सरसों के तेल में या तिल के तेल में गरम करते समय यदि झाग उठते हों तो उस समय इमली का एक टुकड़ा डाल दें, झाग नहीं उठेंगे। नींबू रखे रखे सूख गए हों तो उन्हें कुछ मिनट खोलते पानी में डाल दें, नींबू में से आसानी से रस निकल आएगा। चावलों में गीलापन रह जाए तो गैस बंद करके गरम तवे या गरम भगोने पर रख दें, वह तली में लगेंगे नहीं और अतिरिक्त पानी भी उड़ जाएगा। आटा गूंदते समय आटे में नमक डालना भूल गए हो तो आठ से दस बूंद पानी में नमक घोलकर परात में डालें और आटे को फिर से गूंद लें। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी, ये टिप्स कैसे लगे और कौन से टिप्स सबसे अच्छे लगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो। अपना ख्याल रखना।